अब ही मैं आपको ट्रेक्टर के क्लच के बारे में जानका लिए देना चाहूंगा ट्रेक्टर के क्लच में बेसिकली तीन प्रकार के होते हैं सिंगल क्लच होता है, डियोल क्लच होता है या तो दबल क्लच होता है तो पहले हम सिंगल क्लच के बारे में जानने के कोशिश करेंगे, यहां मेरे सामने आप देख सकते हो, यह दोनों ही क्लच असेमली जो है, यह सिंगल क्लच के हैं, सिंगल क्लच में भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, उसको जानने के कोशिश करेंगे, तो यह जो आप और यह जो आप देख रहे हो यह भी क्लच प्लेट ही है मगर इसको हम बोलते हैं सेरा मेटालिक टाइप क्लच प्लेट दिखने में गोलाकार में नहीं है पंको जैसे दिखता है मगर यह जो आप पैच देखते हो इदर यह होगा आपका पूरा इतना सा коїूट हो इसका क्रता है इसका बेनिफिट यह की यह है मटीरियल जो है कि इसकी बहुत हाई है बहुत अच्छा साक्राटा्यकम क्रता और इसका लिए जो जगा भी है ये जगा खाली होने के कारण पंके जिसे काम करेगा हवा इसके अंदर भूम दे रहेगा इसका बूलने का मतलब हेविटी काम के लिए सेरामेटरी क्लश्प्रेट बहुत अच्छा है क्योंकि थंडा चलता है मटील बहुत स्ट्राउंग होता है और कि इसकी असेंबिली की बाथ करें promise बॉक्ल श्प्रेट के एसेंबिली होते हैं क्लाच थे जो देख रहे हो वह पुराना नहीं है पुराणा इसलिए क्योंकि इसकी अंदर जो आप स्प्रिंग देखते हूं on जो स्प्रिंग आप देख रहे हो इसको हम बोलता है कॉइल करते हो इसको हम बोलते हैं कोईल स्प्रिंग तो यह कोईल स्प्रिंग का प्रोब्लम यह है कि अगर में क्लच पैडल एक पंदरा बार दबाऊंगा तो मेरे घुटने दुटने लगेंगे मगर अभी जो लेटेश्ट ऐस्प्रिंग जो आया हुआ है यहां देख सकते हुआ तो इसके अंदर अलगसा स्प्रिंग नहीं है यह जो पत्याँ आप देख रहे हो यह बिलकुल प्रिंग की तरह काम करेंगे मतलब यहीं तो इसका बेनेफिट यह है कि अगर में 50 वार भी प स्पेडल को दबाओं तो मेरे गुटने दुकेंगे नहीं तो बहुत आरामदायक होते हैं लंबे समय तक ड्रैवर काम कर सकता है और एक बनिफिट इसमें जो है यह जो फिंगर हैंट बार बार एड़ेस्ट करनी पड़ती है मगर इसमें ऑटो एड़ेस्ट होता है ओटोमेडिकली अज़ेस्ट अपने आप कर लेता है तो हमारा ज्याद तर पावर ट्रैप फाउन ट्रैक्ट ट्रैक प्रो में आप इस तरीके का क्लच असवली देखोगा जिसमें डाट्रण वाले पत्यों वाला स्परिंग पाये जाता है और छोटी ट्रैप्रों में आप ऐस